नमस्कार, स्वागत है आपका आपके YouTube channel future with Ashutosh में। उम्मीद कर रहा हूँ आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। जैसे कि अभी मैं चर्चा कर रहा था, आप अभी तक आपसे चर्चा की है कि मौर्य साम्राज्य के बारे में। मौर्य साम्राज्य मध्यकालीन भारत का, प्राचीन भारत का, सॉरी, प्राचीन भारत का एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था। इसमें राजा अशोक जो थे वो बहुत ही शक्तिशाली, सम्राट अशोक जो थे बहुत ही शक्तिशाली थे। उन्हीं की बातें आगे कर रहे हैं हम। चलिए आगे लिखते हैं। लिख रहे हैं, इतिहासकारों ने जब आरंभिक इतिहास की रचना शुरू की तो मौर्य साम्राज्य का इतिहास एक प्रमुख काल माना गया। ब्रिटिश भारत के अधीन एक औपनिवेशिक देश था। उस समय जब औपनिवेशिक देश था तब इसकी रचना की गई इतिहास की। उन्नीसवीं उन्नीसवीं और आरंभिक बीसवीं सदी में भारतीय इतिहासकारों को प्राचीन भारत में ऐसे साम्राज्य की संभावना बहुत चुनौतीपूर्ण और उत्साहवर्धक था। उत्साहवर्धक क्यों नहीं होगा? क्योंकि अभी तक के राजाएँ जो प्राचीन काल के मिला करते थे वो बड़े नीरस टाइप के हुआ करते थे। लेकिन अशोक ने, अशोक वो राजा था जिसने धम्म का प्रचार किया, शिलालेखों से अपने आदेशों को प्रजा तक पहुंचाया। बहुत सारी रोमांचक चीजें थी। मूर्तिकला, मौर्यकालीन मूर्तिकला देख के इतिहासकारों के मन में अजीब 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 सवाल उठने लगे। वो इसके इतिहास लिखने में और ज़्यादा इंटरेस्टेड होने लगे। ठीक है, साथ ही प्रस्तर प्रस्तर की मूर्तियां मौर्यकालीन इतिहास की अद्भुत कला के प्रमाण थे। साम्राज्य के पहचाने पहचान जाने लगे। अभिलेखों से आगे लिख रहे हैं, सॉरी, हाँ, अभिलेखों से पता चलता है अद्भुत कला के प्रमाण थे जो साम्राज्य के पहचान लगे। इतिहासकारों को लगा अभिलेखों में लिखे संदेश अन्य शासकों के अभिलेखों की तरह से भिन्न होंगे। इसमें से यह लगा कि अन्य राजाओं की अपेक्षा अशोक एक बहुत शक्तिशाली और परिश्रमी शासक था। अंडरलाइन कर रहा हूं। साथ ही वे बाद में उन राजाओं की अपेक्षा विनीत भी था, विनीत भी था। विनीत मतलब उदार था, उदार। हिंदी के कुछ वर्ड्स हैं आपको आ, जानना चाहिए। उदार था, जो अपने नाम की बड़ी-बड़ी उपाधियां जोड़ता था। इसलिए उन्हें कोई आश्चर्यजनक, इसलिए इसमें से कोई आश्चर्यजनक बात नहीं है कि बीसवीं सदी में राष्ट्रवादी नेताओं ने अशोक को प्रेरणा स्रोत माना। ठीक है, प्रेरणा स्रोत माना, आगे क्यों माना इसके देख लेते हैं। फिर भी मौर्य का, मौर्य साम्राज्य कितना महत्वपूर्ण था, यह साम्राज्य मात्र डेढ़ सौ साल तक ही चल सका, जिसे उपमहाद्वीप के लंबे समय से बहुत बड़ा काल नहीं माना जा सकता। इसके अतिरिक्त यदि आप मानचित्र दो में देखें तो पता चलता है कि मौर्य साम्राज्य बहुत सारे क्षेत्रों में फैला नहीं था। मानचित्र दो आप देख सकते हैं, यहीं पे है। राजधर्म की नवीन सिद्धांत, दक्षिण के राजा और सरदार। उपमहाद्वीप के दक्षिण, उपमहाद्वीप के दक्कन और उसके दक्षिण क्षेत्र में तमिलम अर्थात तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का आंध्र प्रदेश और केरल के हिस्से चोल, चेर, पांड्य जैसे सरदारवादियों का उदय हुआ। ये राजा बहुत ही समृद्ध और अस्थायी थे। इन्हीं के, इनके बारे में बहुत सारी कहानियां हैं, चेर, पांड्य और चोल के बारे में। कभी मौका लगेगा तो सुनाएंगे, बहुत सारी कहानियां आगे मिलेगा भी, बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग कहानियां हैं। ठीक है, सरदार और सरदारी क्या होता है इसमें देखिएगा, ये जो NCERT ऐसे अंडरलाइन करता है, ये समझ लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। सरदार एक शक्तिशाली व्यक्ति होता था जिसका पद वंशानुगत होता था। सरदार हमेशा सरदार वंशानुगत होता था, ये ध्यान लीजिएगा, वंशानुगत होता था। सरदार उसके समर्थक और खानदान के लोग होते थे। सरदार के कार्यों में विशेष अनुष्ठान, संचालन, युद्ध के समय नेतृत्व करना, विवादों को सुलझाने में मध्यस्थता की भूमिका निभाना आदि शामिल था। ये विवाद को सुलझाने में मध्यस्थता अदा करते थे, कर वसूली किया करते थे या युद्ध की रणनीति बनाते थे, अनुष्ठान कराते थे राजाओं के लिए। ठीक है, वह अपने अधीन लोगों को भेंट लेता था, जबकि राजा कर वसूल करता था और अपने समर्थकों को भेंट वितरण करता था। सरदार सरदारी में सामान्यतः कोई अस्थायी सेना या अधिकारी नहीं होते थे। सरदार बड़े छोटे होते थे। आज भी सरदार बोले जाते हैं, आप जानते हो, आप अभी भी सुनते होंगे अपने क्षेत्रों में। हमें इन राजाओं के बारे में विभिन्न प्रकार के स्रोतों से मिली जानकारी से जानकारी मिलती है। आमतौर पर प्राचीन ग्रंथ ग्रंथों से ऐसी कविताएं मिलती है जो सरदारों के विवरण और उनके स्रोतों का संकलन विवरण है। यहाँ पे बहुत सारी कहानियां, जैसे मैंने कहा कि कभी सुनाएंगे। कई सरदार और राजा लंबी दूरी के व्यापार द्वारा राजस्व जुटाते थे। ये देखिएगा, कई सरदार और राजा लंबी दूरी से होते थे। इसमें मध्य और पश्चिम भारत के क्षेत्रों पर शासन करने वाले सातवाहन और उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर और पश्चिम में शासन करने वाले मध्य एशियाई मूल के शक शासक शामिल थे। उनमें सामाजिक उद्गम के बारे में अधिक जानकारी नहीं मिलती है। मैं स्पीड में इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि कई लोगों ने मुझे कमेंट किया है और कई लोगों का कहना है कि मैं बड़ा स्लो मोशन में पढ़ाता हूँ, बहुत स्लो स्लो बोलता हूँ। वो देखिएगा, मैं ये स्पीड में बना रहा हूँ, इस पर कमेंट करिएगा कि ये ज़्यादा समझ में आ रहा है कि वो समझ में आ रहा है। मुझे तो पढ़ाना है भाई। लेकिन जैसा कि हम सातवाहनों के शासन के बारे में अध्ययन किए हैं, एक बार सत्ता में आने के बाद उन्हें ऊंचे सामाजिक अस्तित्व का दावा कई प्रकार से किया। यानी सातवाहन, पहले बता दे रहा हूँ, यहाँ पे नहीं लिखा है फिर भी बता दे रहा हूँ, सातवाहन जो थे, सातवाहन ब्राह्मण थे, ब्राह्मण थे, ठीक है, ब्राह्मण थे। इसको आप ध्यान में रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, कभी-कभी पूछ लेता है, या आपको समझने के लिए जानना पड़ेगा। राजाओं के लिए उच्च स्थिति प्राप्त करने का एक साधन विभिन्न देवी देवताओं के साथ जुड़ा होना था।
राजा क्या किया करते थे, अपने आप को देवी देवता के नाम से जोड़ा करते थे कि मैं इनका वंशज हूँ, मैं, मेरा जन्म ऐसे हुआ है, मेरा जन्म वैसे हुआ है। जैसे बलवन की बातें करूंगा मध्यकालीन भारत में, बलवन राजा बनने के बाद अपने आप को पता नहीं कौन से भगवान से जोड़ देता है, अपने आप को उच्च दिखाने के लिए और लोगों को निम्न दिखाने के लिए। मध्य एशिया से लेकर पश्चिमोत्तर तक भारत तक शासन करने वाले कुषाण शासकों ने लगभग प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व से प्रथम शताब्दी ईस्वी तक कुषाण शासक की शासन दे रहा है one B C to one A C A D, A D तक दे रहे हैं, ठीक है, इसमें दिया गया है। इस उपाय का अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। कुषाण शासक बहुत अपने आप को जोड़ा करते थे, ठीक है। उधर अभी सातवाहन मिला ना, अभी प्रतिहार मिलेगा। प्रतिहार अपने आप को लक्ष्मण का वंशज बताते थे। प्रतिहार मतलब रक्षक होता है। ये बताते हैं कि लक्ष्मण, लक्ष्मण के वंशज हैं, यानी लक्ष्मण जब भगवान राम की द्वार रक्षक करते थे उससे वंशज में करते थे। ऐसे ऐसे बहुत सारी चीज़ें की गई हैं। कुषाण इतिहास की रचना अभिलेखों और साहित्यों की परंपरा के माध्यम से की गई। जिस प्रकार राजधर्म में कुषाण शासकों के ने प्रस्तुत किया, प्रस्तुत करने की इच्छा की, उसका सर्वोत्तम प्रमाण सिक्कों और मूर्तियों से प्राप्त होता है। उनके सिक्कों और मूर्तियों को देखेंगे। अभी ये न्यू NCERT चल रही है, पुरानी NCERT या मैं अपनी तरफ से जो नोट्स बनाया हूँ, क्लास नोट्स, क्लास नोट्स से जब मैं पढ़ाऊँगा, जो मेरी क्लास, सॉरी क्लास नोट्स कह रहे हैं, जो मेरी हैंड हैंड राइटिंग वाली नोट्स होगी, उससे क्लास जब चलाएंगे तब आपको इतिहास की पूरी एक एक कहानी पढ़ाएंगे, ठीक है। इसलिए अभी घबराइएगा नहीं, ये बातें अभी ऐसे चलने दीजिए जैसे चल रहा है। उत्तर प्रदेश में मथुरा के पास माट, माट के एक देवस्थान में कुषाण शासक की विशालकाय मूर्ति पाई गई। अफगानिस्तान के एक देवस्थल पर कई प्र, इसी प्रकार की मूर्तियां मिली हैं। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि इन मूर्तियों के जरिए कुषाण स्वयं को देवतुल्य प्रस्तुत करते थे। कुषाण अपने आप को देवतुल्य समझते थे और प्रस्तुत करते थे। कई कुषाण शासकों ने अपने आगे नाम देवदूत रख, देवपुत्र रखा है, देवपुत्र उपाधि भी लगाई। संभवतः उन, उन चीनी शासकों से प्रेरित हुए जो स्वयं को स्वर्गपुत्र कहते थे। कई चीनी शासक थे जो अपने आप को स्वर्गपुत्र कहा करते थे। चौथी शताब्दी में गुप्त साम्राज्य के गुप्त साम्राज्य सहित कई बड़े साम्राज्य के साक्ष्य मिले हैं। कई साम्राज्य सामंतों पर निर्भर हैं, अपना निर्वाह स्थानीय संसाधनों द्वारा करते हैं, जिसमें भूमि पर नियंत्रण भी शामिल है। वे शासक आदर करते थे, वे शासकों का आदर करते थे और उनके सैनिक सहायता प्रदान करते थे, और सामंत शक्तिशाली होते थे और वे राजा बन जाते थे। जो राजा दुर्बल होते थे उन्हें बड़े शासकों द्वारा अधीन कर लिया जाता था। चलिए एक कहानी देखता हूँ। क्या होता था, सामंत शासक क्या होते थे? सामंत के अंदर होते थे। ये शासक शक्तिशाली हुए तो सामंत को अतिक्रमण कर लिए, और जब सामंत शक्तिशाली होता था तो वो राजा को अतिक्रमण करके राजा बन जाता था, और राजा जो कमजोर पाया जाता था उसको या तो या तो ऊपर का शासक उसके अधीन, बड़े शासक उसको अधीन कर लेते थे, या ऐसे करके नीचे वाले उनको मार के दोबारा कर लेते थे। तब ये सब रूल नहीं था, इतनी ज़्यादा सच्चाई नहीं थी, एक दूसरे को मार के किया जाता था। पितृहंसक वंश भी सुने होंगे, हर्यक वंश जिसे कहते हैं, वो हर्यक वंश पितृहंसक वंश कहा जाता है, जिसमें अपने पिता की मौत, पिता को मार के ही सबने शासन किया था। ठीक है, ऐसे ऐसे शासन हुए हैं जो रिश्तों को बड़े अजीब टाइप के प्रस्तुत करते हैं। गुप्त शासकों का इतिहास सिक्कों और अभिलेखों की सहायता से लिखा जाता है। साथ ही कविताओं के कवियों द्वारा राजा स्वामी प्रशंसा लिखी गई है। ठीक है, आगे चलते हैं। ये देखिएगा अपने आप को कैसे प्रस्तुत करते थे राजा। ये देखिए सिक्के में अपने आप को, ये राजा हैं, कोई राजा, राजा अपने आप को कैसे प्रस्तुत कर रहे हैं, जैसे भगवान अपने आप को भगवान कर रहे हैं। एक कुषाण सिक्का अग्रभाग कनिष्क है और देवता, अब अगले भाग में कनिष्क है और पिछले भाग में देखो देवता लिखा है, देवता है। तो इस प्रकार देवता के साथ अपने आप को समतुल्य करते थे। लेकिन उनके रचयिता तथा तथात्मक विवरण की अपेक्षा उन्हें काव्यात्मक ग्रंथ में मानते थे। उदाहरण के तौर पर इलाहाबाद स्तंभ, जिसे प्रयाग प्रयाग स्मृत कहा जाता है, प्रयाग प्रयाग प्रशस्ति कहा जाता है, जिसे प्रयाग प्रशस्ति कहा जाता है, हरिसेन द्वारा रचना किया गया था। इसकी रचना हरिसेन द्वारा किया गया था। ये गुप्त साम्राज्य के समुद्रगुप्त के बारे में बहुत विधिवत जानकारी देता है। एक इतिहासकार हैं, आधुनिक इतिहासकार हैं, वो कहते हैं कि अगर प्रयाग प्रशस्ति नहीं होता, हरिसेन की लिखित प्रयाग प्रशस्ति नहीं होता, तो हम समुद्रगुप्त जैसे महान साम्राज्य को, हम महान राजा को, महान शासक को हम नहीं जान पाते। समुद्रगुप्त अपने जीवन में कभी भी युद्ध नहीं हारा। भारत का नेपोलियन कहा जाता है, लेकिन अगर देखा जाए तो नेपोलियन ने कई, नेपोलियन कई युद्ध हारा है, लेकिन समुद्रगुप्त कभी अपने जीवन में युद्ध नहीं हारा। गुप्त साम्राज्य में सबसे शक्तिशाली सम्राट समुद्रगुप्त के राजकवि थे, जिन्होंने संस्कृत में इसकी रचना की थी। प्रयाग प्रशस्ति की बात कर रहे हैं, देखो, ठीक है। समुद्रगुप्त की प्रशस्ति, धरती पर उनके जैसा, देखिए प्रशस्ति में एक ऐसा लिखा गया है, प्रयाग प्रशस्ति का एक अंश है, उसको मैं पढ़ के आपको सुनाता हूँ। धरती पर उनका कोई प्रतिद्वंदी नहीं है। अनेक गुणों और शुभ कार्यों से संपन्न उन्होंने उनके पैरों के तलवे से अन्य राजाओं के यश को मिटा दिया है। वे परमात्मा पुरुष हैं, साधु को सीमित और असाधु के विनाश का कारण है, वे अज्ञेय हैं।
उनके कोमल हृदय और भक्ति और विनय से ही वश किया जा सकता है। वे करुणा से भरे हैं। वे अनेक सहस्त्र गायों का दाता हैं। अनेक मस्तिष्कों, पता नहीं क्या क्या लिखा गया, आप पढ़ लेना। ये कुल मिला के बढ़ा चढ़ा के हरिसेन ने इनके बारे में लिखा है, बढ़ा चढ़ा के भी लिखा है। और राजा थे, ये राजा में बहुत ज़्यादा प्रतिभा भी थी, इन्होंने कभी भी युद्ध नहीं हारा। ये देखिए इनकी प्रतिमा एक दी गई है, क्या है देख लीजिएगा। <clears throat> इस मूर्ति में जिसमें प्रतीत होता है कि ये राजा की मूर्ति है, राजा की मूर्ति एक दी गई है। चलिए, बदलता हुआ देहात, बदलता हुआ देहात, अब इसको देखेंगे नेक्स्ट क्लास में।